Hello guys, welcome back to my channel. आपका स्वागत है फिर से मेरी चैनल Technical Verbs में। तो गाइस, आज के वीडियो में आप हम बात करने वाले हैं कि CABEL लगवाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, CABLE जो आप घर पे लगवाते हो तो उससे आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। गाइस, पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि डीटीएच लगवाने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख लीजिए। तो आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि CABLE Connection लगवाने से आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं गाइस। तो गाइस, अगर आप मेरी चैनल पर नए हो और आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में काफ़ी अच्छे सारे वीडियोस फ्यूचर में आने वाले हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, पहले तो बात कर लेते हैं कि CABLE में कौन-कौन सी कंपनी होती है। जैसे करके स्टेट वाइज अलग-अलग स्टेट वाइज अलग-अलग कंपनी होती है। कहीं सारी CABLE कंपनी है इंडिया में। डीटीएच कंपनी है वो कम है, पर उससे ज़्यादा CABLE कंपनी है। जैसे करके बात करूँ तो डेन हो गया है, फिर gtpl हो गया है, फिर हिथवे CABLE हो गया, उसके बाद इन digital CABLE हो गया, फिर एफ डब्ल्यू फास्टवे CABLE हो गया, आ, फिर सिटी डिजिटल हो गया। कई सारी कंपनी है, आप अपनी तरीके से गूगल में सर्च करके लगवा सकते हो। अगर आपके एरिया में अवेलेबल है तो ही आप लगवा सकते हो। ओके, तो यहाँ तो मैंने पहले तो कंपनी की बात कर ली, तो अब बात करते हैं कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं CABLE लगवाने के। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो गाइज़, पहला जो फ़ायदा है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा CABLE का, जो मुझे डीटीएच में बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, वो है सिग्नल, नेटवर्क सिग्नल कहते हैं ना। क्यों मुझे अच्छा लगा? क्योंकि मैं अभी डीटीएच यूज़ कर रहा हूँ। बेसिकली मैं पहले CABLE ही यूज़ करता था, बट अभी मैंने डीटीएच यूज़ किया हूँ और सिक्स मंथ हो गए शायद। और फिर ये मानसून का मौसम है, तो यहाँ पे थोड़ी सी बारिश हो रही थी, बादल थोड़े से छाए थे, तो नेटवर्क सिग्नल एरर आ गया कि क्लाउडी वेदर है तो प्लीज़ क्लियर क्लाउडर, तो ऐसा कुछ एरर आ गया। तो उसमें सारा सिग्नल का प्रॉब्लम रहता ही है डीटीएच में, तो वो मुझे काफ़ी अच्छा नहीं लगा, जो CABLE में काफ़ी अच्छा लगा है। मैं फाइव पाँच साल या छः साल से CABLE, उससे भी ज़्यादा से CABLE यूज़ कर रहा हूँ, उसमें मुझे कभी दिक्कत नहीं हुई इतनी सारी कि क्लाउडी वेदर है तो थोड़ा सा नेटवर्क ड्रॉप है, ऐसी कोई भी मुझे दिक्कत CABLE में फेस नहीं हुई है गाइस। मैं आपको बता दूँ, इवन आंधी तूफान हो तो भी CABLE में क्लियर अपना जो भी प्रोग्राम है वो दिखता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है और ये आपको काफ़ी पसंद भी आने वाली है डीटीएच के मुकाबले CABLE की ये सर्विस। तो ये सर्विस मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि इसका सिग्नल काफ़ी क्लियर है और मानसून में तो काफ़ी अच्छा चलता है। ओके, तो ये तो मैंने आपको पहला बता दिया सर्विस के मामले में कि सिग्नल काफ़ी अच्छा है। और दूसरे की बात करें तो तो लोकल टीवी चैनल्स, हाँ गाइस, तो जो लोकल टीवी टीवी चैनल्स होती है, जैसे कि अपने एरिया वाइज कहीं सिटी वाइज से टीवी चैनल्स हो, या जैसे कि डेन में अपनी खुद की डेन की चैनल्स होती है, या gtpl की खुद की अपनी चैनल होती है, वो आपको बिना Charges के वो चैनल प्रोवाइड करते हैं, जो डीटीएच में नहीं होता है गाइस। डीटीएच में सिर्फ ब्रॉडकास्टर की चैनल ही आती है और डीटीएच का पैक ख़त्म हो जाता है, बाद में कोई भी चैनल नहीं आती है। केबल में ऐसा नहीं है, केबल में आपका जो भी पैक है वो पूरा हो जाता है, तो आपका जो लोकल चैनल का जो बॉक्स होता है, लोकल चैनल का पैकेज होता है, वो तो कैरी ऑन चालू ही रहता है, वो सब फ्री वाली चैनल होती है, उसका कोई भी Charges नहीं कटता है। इवन आप एक महीने दो महीने भी अगर आपका पैक चार्ज ना करो तो भी आपका जो लोकल चैनल वाला पैक है वो चालू ही रहता है। तो गाइस ये काफ़ी अच्छी बात है और आप अपने सिटी की न्यूज़ भी जान सकते हो केबल के थ्रू, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। मुझे ये भी सर्विस काफ़ी अच्छी लगी केबल की गाइस। तो इसके लिए भी आप केबल टीवी लगवा सकते हो गाइस। मैं कहूँ तो जो आपको डीटीएच में नहीं मिलता है वो आपको केबल में अच्छे से प्रोवाइड हो जाएगा गाइस। ओके, तो तीसरे नंबर की बात करें तो आपको इन्वेस्टमेंट ज़्यादा केबल में नहीं करना पड़ता है गाइस। तो मैं आपको समझा देता हूँ कि कैसे। पहले तो बात करते हैं डीटीएच में। डीटीएच में आपको पहले सेट टॉप बॉक्स लेना होता है, उसके साथ आपका जो है एंटीना आता है, फिर आता है एलएनबी, फिर वायर आता है, वो सारी चीज़ें इसमें आ जाती है। ओके, एक साल के लिए सभी सर्विस फ्री होती है। बाद में कोई भी आपका एंटीना गिर के टूटता है, आपका एलएनबी बिगड़ता है, आपका वायर टूटता है, तो आपको ज़्यादा इसके चार्ज देने होंगे, इसके लेने के चार्ज देने होंगे, जो इसमें केबल में नहीं होता है गाइस। केबल केबल में आपको सिर्फ सेट टॉप बॉक्स लेना होता है, वायरिंग का चार्ज, बस एक वायरिंग का चार्ज है वो कुछ वो सिर्फ केबल वाले देते हैं, आपको सिर्फ अपने केबल जो भी सेटअप बॉक्स है उसका चार्ज देना है और जो आप पैकेट एक्टिव करवाते हो उसका चार्ज देना है। वायर वगैरह का चार्ज, वायर वो सब केबल वाले है फिट करके जाते हैं। आंधी तूफान कोई भी आए, केबल आपका टूट जाए तो आपका फ्री में सब चीज़ें हो जाती है गाइस। तो उसमें आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट का खर्चा नहीं है जो आपको डीटीएच में लगता है गाइस। डीटीएच में आपका खुद का सेटअप होता है डिश का, और केबल में केबल वाले का खुद का होता है, वो आपको एक कनेक्शन देते हैं, वो भी बिना झंझट के। तो यहाँ पे टेंशन रहता है डीटीएच में, कुछ बिगड़ विगड़ जाता है तो आपका खर्चा होगा मिनिमम एलएनबी का शायद 400 से 300 रुपया होगा, जो इतना खर्चा आपको केबल में नहीं आता है। तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज़्यादा नहीं है और खर्चा भी नहीं है गाइस। ओके, फोर्थ नंबर की बात करें तो सर्विस।
गाइस पहले डीटीएच के मामले में बात करूँ तो डीटीएच में आपको वन साल की सर्विस फ्री मिलती है। बाद में आपका अगर नेटवर्क ड्रॉप हो जाता है, एलएनबी हिल जाता है तूफान से, तो आपको उसका ठीक करवाने का ढाई सौ या डेढ़ सौ जो भी इसका लगता है वो देना होता है। इवन सर्विस वगैरह का चार्ज भी आपको देना होता है, जो आपको केबल में नहीं देना होता है। केबल में आपका वायर वगैरह टूट जाता है, आपका सेटअप बॉक्स नहीं चलता है। सेटअप बॉक्स अलग बात है, अगर सेटअप बॉक्स बिगड़ जाता है तो चार्ज देना होता है, बट वायर वगैरह का अगर आपको टूट जाता है, बिगड़ जाता है, तो उसका आपको चार्ज केबल में नहीं देना होता है गाइज़। और एक ईयर के बाद भी आपका केबल है वो फ्री आपको सर्विस प्रोवाइड करेगा। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है जो मुझे केबल में अच्छी लगी, जो मुझे डीटीएच में सर्विस की बात नहीं अच्छी लगी। तो इसके बिहाव पे भी आप केबल टीवी केबल सर्विस है वो अपने घर के ऊपर लगवा सकते हो गाइस। ओके सो गाइस यहाँ पे मैंने आपको कुछ पॉइंट क्लियर कर दी है जिसकी मदद से आप केबल को अपने घर पे लगवा सकते हो इस सर्विस के बेनिफिट के बिहाफ पे गाइस। ओके जो ये सारे मैंने बेनिफिट्स कहे वो आपको डीटीएच में बिल्कुल नहीं मिलने वाले हैं। तो अगर आप लगवाना चाहते हो तो अपने घर पे केबल आप लगवा सकते हो। ऐसा नहीं है कि डीटीएच नहीं लगवा सकते, दोनों एक साथ भी रख सकते हो गाइस, आपकी मर्ज़ी आप कौन सा यूज़ करते हो गाइस। गाइस वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और फ्यूचर्स में कई सारे वीडियो आने वाले हैं मेरी इस चैनल में, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना। आज के लिए सिर्फ इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपसे मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे सेफ, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you so much for watching my channel, thank you so much.